हलो गाइज मैं प्रभ्जुत को वेलकम टू हेच जे न्यूज हर एक दिन की नई खबरे पाने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ के साथ दल आइकन को भी दबा दीजिए कि इसकी वज़ा से आप और हम जुड़े रहें और आप तक नई नई खबर पहुच पाई नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं एच जे न्यूज नए साल में आएंगे दस लाख नए रोजगार दस प्रतिशत तक भड़ सकता है वेतन प्रद्योगी की में बदलाव से इस साल कई पारंपरिक नौकरियों की जगह नई नौकरियों ने ले ली है वह दाकि उन्होंने कहा कि वेतन वर्दी पिछले साल की तरह ही पनी रह सकती है हाला कि कुछ खास क्षेत्र के लोगों में वेतन की बढ़ोतरी हो सकती है अगले साल होने वाले आम चुनाव के मद्दे नजर संभावना जताई जा रही है कि राजनीतिक और शितदा को देखते ह हुए नियोकता दोहजार उनीस की पहली च्हमाही में सतर्क रुख अख्तियार कर सकते हैं रोजगार सुजन हाल के समय में बहस का बड़ा अहम मुद्दा रहा है क्योंकि तेज व्यापक आर्थिक सम्रिधी के वावजूद रोजगार सुजन की गती उम्मीद के रही दूसरी और एक आकलन के मताबिक हर साल एक करोड़ दो लाख लोग रोजगार बाजार में प्रवेश कर रहे हैं विशेशग्यों का मानना ये है कि देश में रोजगार सुजन को लेकर परियाप्त और अविश्वशनिया आंक्डों के अभावव की कारण भी इस्ति अ इसके बावजूत संगठन 2019 में अपनी कारोबारी योजना को लागू करने को लेकर सतरकता का रुख अपना सकते हैं कम से कम साल की पहली तिमाही में रोजगार शुजन प्रवावित होगा मानव संसाधन सेवा प्रदान करने वाली रेंट स्टेंड इंडिया के प्रमुख जूपरीस ने कहा कि सूचना और ध्योगयकी के दो साल बाद नियुक्तियों का उत्साह का माहूल रहेगा ऐसा नए यूग के प्रद्धोकी की क्षेतर में कुशल प्रतिवार शाली लोगों को नौकरी मिल सकेगी इस साल बुनियादी धाचक क्षेतर विनियरमान खुदरा FMCG क्षेतर में स्थिती बेतर हुई है हाला कि बैंकिंग, वित्य सेवा और दून सर्शान स्थितरों में नौकरी की स्थिती बत्तर बनी हुई है आपको क्या लगता है कि 2019 में नए रोजगार की आवसर आपको फाइदा दे सकते हैं अगर हाँ तो उस कमेंट में जाकर कमेंट करें और वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद